नमस्कार। शब्दसौरभम् यूट्यूब चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। प्रस्तुत है शब्दरूप श्रृंखला, अकारांत पुल्लिंग शब्द रूप। शब्दरूप श्रृंखला के अंतर्गत प्रस्तुत है राम शब्द रूपों के शुद्ध उच्चारण। राम शब्द रूप, राम शब्द के अंत में अ है, र आ म अ, अतः यह शब्द अकारांत हुआ। राम शब्द पुल्लिंग को बताता है, अतः अकारांत पुल्लिंग शब्द हुआ राम। संस्कृत में सात विभक्तियां हैं, प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी और संबोधन। तीन वचन हैं, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। तो आइए राम शब्द के सातों विभक्तियों और तीनों वचनों में रूप देखते हैं। प्रथमा विभक्ति रामः, रामौ, रामाः। द्वितीया विभक्ति रामं, रामौ, रामान्। तृतीया विभक्ति रामेण, रामाभ्यां, रामैः। चतुर्थी विभक्ति रामाय, रामाभ्यां, रामेभ्यः। पंचमी विभक्ति रामात्, रामाभ्यां, रामेभ्यः। षष्ठी विभक्ति रामस्य, रामयोः, रामाणां। सप्तमी विभक्ति रामे, रामयोः, रामेषु। संबोधन हे राम, हे रामो, हे रामाः। ये हुए राम शब्द के रूप। इन्हें जिस रूप में बोला गया है इसी रूप में बोलना चाहिए और इसी रूप में याद कर लेना चाहिए। अब आपने राम शब्द के रूप जान लिए हैं। राम शब्द की ही तरह उन सभी शब्दों के रूप चलेंगे जो पुल्लिंग में हो और अकारांत अर्थात जिनके अंत में अ हो, जैसे बालक, वानर, वृक्ष, दीप इत्यादि। तो उदाहरण के लिए राम शब्द के साथ बालक शब्द के रूप देखते हैं। यदि आपको राम शब्द के रूप अच्छी तरह से याद हो गए या आप देख रहे हैं तो उनके साथ बालक शब्द के रूप मिलाते हैं। बालक शब्द के रूप प्रथमा विभक्ति में बालकः, बालकौ, बालकाः। द्वितीया विभक्ति में बालकं, बालकौ, बालकान्। तृतीया विभक्ति में बालकेन, बालकाभ्यां, बालकैः। चतुर्थी विभक्ति में बालकाय, बालकाभ्यां, बालकेभ्यः। पंचमी विभक्ति में बालकात्, बालकाभ्यां, बालकेभ्यः। षष्ठी विभक्ति में बालकस्य, बालकयोः, बालकानाम। सप्तमी विभक्ति में बालके, बालकयोः, बालकेषु। संबोधन में हे बालक, हे बालकौ, हे बालकाः। इस प्रकार राम शब्द की ही तरह आपने बालक शब्द के रूप भी जान लिए। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि बालक शब्द के तृतीया में और राम शब्द की तृतीया में एक अंतर यह है कि राम शब्द के तृतीया में रामेण में ण आया है, जबकि बालक शब्द में बालकेन न आया है। इसी प्रकार षष्ठी विभक्ति के बहुवचन में देखेंगे तो राम शब्द में रामाणाम इस तरह से ण आया है और बालक शब्द में देखेंगे तो बालकानाम यहाँ न आया है। तो यह क्यों हुआ है, इसे समझते हैं कि जिन शब्दों में र और श होगा उन्हीं शब्दों में र और श के बाद स्वर वर्ण हो, ह, य, व, र, कवर्ग और पवर्ग के बाद तुरंत न हो तो उस न को ही ण होगा। अर्थात वहीं तृतीया विभक्ति के एक वचन में ण और षष्ठी विभक्ति के बहुवचन में ण दिखाई देगा, अन्यथा न ही रहेगा। जैसे बालक शब्द में न तो र है और न ही श है, इसीलिए तृतीया विभक्ति के एक वचन में बालकेन और षष्ठी विभक्ति के बहुवचन में बालकानाम यहाँ न को ण नहीं हुआ। इस तरह अकारांत पुल्लिंग शब्द रूप समाप्त हुए। नमस्कार।